जब इंडिये सिनिमा की बात होती है तो लोग हमें सब बॉलिवोड सिनिमा को रीजनल सिनिमा से उपर रखते हैं लेकिन हकीकत में कहानी पूरी तरह उल्टी है दोस्तों आजकल काफी ज़ादा उल्टा होता है रीजनल फिल्मों में से आपको कॉंटेंट हमें देखने के लिए मिलता है उस कॉंटेंट की बरावरी करना बॉलिवोड के बसकी बात नहीं बलकि बॉलिवोड उनकी फिल्म का रीमेक बना करके अपनी दुकान चला रहा है दोस्तों ऐसा पहले से नहीं था केजीएफ और बाहुबली जैसी फिल्मों के आने से ये रिवलुशन आया है अगर दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊं बाहुबली और केजीएफ जैसी धमाकेदार साउस इंडियन फिल्म के जादू हमें एक और तीसरी फिल्म में देखने के लिए मिलेगा तो क्या आप लोग मेरी बात का विशवाश करेंगे सो हेगा इस वेलकम बेक टूमा चैनल आज हम लोग बात करने वाले हैं सलार के बारे में लोगों को बता दो दोस्तों सलार मुवी जल्दी आने वाली है सिनेमा गरों में और इस मुवी में इतनी तागत है कि हिस्ट्री फ्यूचर और प्रिजेंट तीनों ही बदल जाएंगे सिनेमा गरों के तो समझ लीजिए कि बॉलिवुड की उल्टी गिंती सुरू हो चुकी है फिल्म में लीड हीरो के एंट्री मिलेगी साउथ इंडियन इस्टार बाहु बली मिश्टर प्रभास को वैसे आप लोगों को बता दूँ सलार का मतलब आसान भासाओं में लीडर होता है कि अपने पीछे घड़े हजारों लाखों लोगों के लिए उनकी हक्की लड़ाई के लिए अपनी जान को जोखिम में डालके उन्हें इंसाफ दिलाता है उनका थीम अंडरवर्ड और माफिया के अराउंड होने वाला है कि कुछ पावरफुल खतरना गेंग्स्टर आम जन्ता को अपने पैरों के नीचे कुछल कर उन पर हकूमत जमाना चाते हैं प्रभाष जानी की बाहुबली लोगों का सेवियर बनके इनके केरेक्टर में नजर आएंगे तो देखने वाली बात होगी दोस्तों कि हम सभी को पता है प्रभाष जब एक्षन करते हैं तो कितना शांदार एक्षन होता है जिस तरह केजीएफ में रोकी भाई केजीएफ में शांदार प्रदेशन करके दिखाया था उसी तरह दोस्तों सलार से भी उम्मीद की जा रही है कि सलार मुवी भी काफी अच्छी कमाई करेगी इंडिस्ट्री में आके एक यूनिक कॉंसेट के साथ सलार मुवी दिखाई जा रही है दोस्तों सलार की स्टूरी लाइन वी कुछ इस तरह होने वाली है कि सलार में उनका लीडिंग एक्टर यानि की प्रभास लोगों का भरोसा जीत के उनका मस्या बनने वाले हैं से कि आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि फिल्म में वोईलेंस और खून खराबा आप लोगों का क्या कहना है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक किए जिए शेर किए